Hello student, good afternoon. Class fourth, subject Hindi, text book Tejas, lesson number first, प्रार्थना कविता के माध्यम में डॉक्टर योगेंद्र प्रताप सिंह द्वारा रचित एक कविता है। कवि जो है <clears throat> ईश्वर से प्रार्थना कर रहा है, हे प्रभु हमको शक्ति दो, हे प्रभु हमें ऐसी शक्ति दो, हमें अपने देश के प्रति ऐसी भक्ति दो कि हम अपने बल साहस से दुखिए दुखियों का दुख दूर करें, शोषक का मद चूर करें। अर्थात हे ईश्वर हमें इतनी शक्ति दो कि हम दुखियों के दूर दुख को दूर करने में सक्षम हो, शोषक वर्ग का मद घमंड चूर करने में सक्षम हो, सत्य मार्ग पर चलते जाएं, कोई अड़चन पास न आए, हम सत्य के मार्ग का अनुसरण करते हुए अपने जीवन के पथ पर आगे बढ़ते जाएं। हे प्रभु ऐसी शक्ति दो, हे प्रभु मुझे कोई ऐसी युक्ति दो, युक्ति मैंने तरीका बताओ, बुद्धि बताओ। हे प्रभु हमको शक्ति दो, हे प्रभु हमें सत्य के मार्ग पे चलने, दुखियों के दुख को दूर करने, सत्य का अनुसरण करने की शक्ति प्रदान करो। मंगल पथ मंगल हो, मंजिल मंगल ही परिणाम हो। मैं मंगल रास्ते पे चलूँ, मंगल मेरा मंजिल हो, लक्ष्य भी मेरा सत्य हो, रास्ता भी मेरा सत्य का हो और परिणाम भी इसका सुंदर हो। मंगल भाव भरो मेरे मन में, मेरे मन में सुंदर सुंदर विचार भरने का प्रयास करो। मेरे मन में कोई कुरीतियाँ न आए, मेरे मन में अहंकार न आए, इन अवगुणों से मुझे बचाते हुए हे ईश्वर हमारे कार्य को पूर्ति पूरा कराने में सहयोग प्रदान करें। मिथ्या सब भौतिक सुविधाएं बस अपने श्री चरणों में, मुझे तो इस संसार की सारी चीज़ें भौतिक सुख सुविधाएं नश्वर लगती हैं, मुझमें उस मुझे उससे अनुराग नहीं है, बल्कि मुझे आपके चरणों में अनुराग उत्पन्न हो, ऐसी शक्ति ऐसी विचार मेरे मन में भरने का प्रयास कभी करो हे प्रभु, ऐसी कवि की इच्छा है। अर्थात कवि जो है प्रार्थना कर रहा है कि वह अपने जीवन को, जीवन के हर पल को अच्छे कार्यों में लगाना चाहता है। इसलिए ईश्वर से प्रार्थना है कि हे ईश्वर तू मुझे ऐसी शक्ति, बल, बुद्धि, विद्या प्रदान करो जिससे मैं <clears throat> अपना अपने देश का भी नाम रोशन कर सकूं और आपके श्री चरणों में मेरा मन लगे, ऐसा हे ईश्वर मुझे वरदान दीजिए। तो स्टूडेंट आप इस लेसन में जो कठिन शब्द आए हैं, जो कलरफुल वर्ड है, शोषक है, सत्यमार्ग है, युक्ति है, शक्ति है, परिणाम है, मिथ्या है, अनुरक्ति है, इन कठिन शब्दों को आप तीन तीन बार अपने होमवर्क कॉपी पे लिखने का प्रयास करेंगे, लिखेंगे, प्रयास ही नहीं करेंगे, उसको लिखेंगे और उसको दिखाएंगे। Thank you.